इस पूरे सीजन में Indian Idol ने जबरदस्त सुर्खियां बटोरी है। इस सीजन के विनर सनी हिंदुस्तानी रहे, लेकिन इस पूरे सीजन में सभी कंटेस्टेंट एक से बढ़कर एक रहे हैं। ऐसे ही एक कंटेस्टेंट थे Rishabh Chaturvedi, जिन्होंने इस सीजन में जमकर सुर्खियां बटोरी थी। हर एपिसोड में Rishabh Alia Bhatt को इम्प्रेस करने की कोशिश करते नजर आए थे। एक बार ऐसा भी हुआ था जब Rishabh मंच पर गाना गाने के लिए पहुंचे, तब नेहा ने उनसे आलिया के बारे में कहा। तब Rishabh कहते नजर आए थे कि इस बार उन्होंने कुछ ऐसा किया है कि आलिया को उनसे मिलने आना ही पड़ेगा। इस बार सभी ने पूछा कि ऐसा क्या किया है कि आलिया आने पर मजबूर ही हो जाएगी। तब Rishabh ने बताया था कि उन्होंने आलिया के नाम का टैटू बनवा दिया है और वो भी परमानेंट। इसके बाद सेट पर Rishabh का एक वीडियो भी दिखाया गया था जिसमें वो आलिया के नाम का टैटू अपने राइट कंधे की साइड बनवाते हुए दिख रहे थे। Rishabh की इस दीवानगी को देखकर kumar sanu ने उन्हें कहा था कि मुझे पता है कि तुम आलिया के कितने बड़े फैन हो, तुम आलिया से मिलना चाहते हो, इसलिए मैंने आलिया को सेट पर बुलाया है। ये सुनकर सब कहते हैं कि क्या आपने सच में आलिया को सेट पर बुलाया है? kumar sanu कहते हैं कि हाँ बुलाया है, पता नहीं वो बैक स्टेज पहुंची है या नहीं। इसके बाद शो के होस्ट आदित्य नारायण Rishabh को स्टेज की साइड में ले जाकर कहते हैं कि अपना दिल थाम लो। इसके बाद आदित्य kumar sanu से कहते हैं कि आप सच कह रहे हैं, आलिया सच में आ रही है? Rishabh को तो हार्ट अटैक ही आ जाएगा। इसके बाद शो के होस्ट आदित्य नारायण आलिया के स्टेज पर पहुंचने को लेकर क्रू मेंबर्स से जानकारी लेते हैं। तभी आवाज़ आती है कि वो बैक स्टेज पर है। ये सुनकर तो जैसे Rishabh बौखला ही जाते हैं। वो पूरे स्टेज पर दौड़ लगाने लगते हैं। उनकी खुशी सातवें आसमान पर होती है। इसके पहले Rishabh की आलिया को लेकर दीवानगी एक बार और सामने आई थी, जब Rishabh ने आलिया के लिए खुद बनाया हुआ सॉन्ग तू बन मेरी आलिया Indian Idol के मंच पर सुनाया था। Rishabh के इस गाने को शो के जज विशाल ददलानी ने आलिया तक पहुंचाया था। ये गाना सुनकर आलिया ने भी रिएक्शन दिया था। आलिया ने एक वीडियो बनाकर Rishabh की तारीफ की थी। आलिया ने अपने वीडियो में कहा था कि जैसा कि आप देख रहे हो कि मेरे फेस पर ढेर सारी स्माइल है और ये स्माइल आपकी वजह से है, क्योंकि मैंने अभी-अभी आपका गाना सुना है जो आपने मेरे लिए लिखा था और मेरे लिए गाया है। इसका सारा क्रेडिट आपको जाता है। मैं हंसना बंद नहीं कर पा रही हूँ क्योंकि अभी तक कई फिल्मों में लोगों ने मेरे लिए गाने गाए हैं, लेकिन ये पहली बार है जब किसी ने मेरे लिए गाना गाया है और लिखा है।
आते जाते मैं वही गाना गुनगुना रही हूँ। मैंने अपनी फैमिली और फ्रेंड्स को भी ये गाना सुनाया, सभी को ये बहुत पसंद आया। मैंने विशाल सर से कहा है कि ये गाना मुझे चाहिए, हम इस गाने पर साथ में काम करेंगे। आगे आलिया ने ऋषभ को फ्यूचर के लिए विशेस दी और कहा कि Indian Idol में जमकर परफॉर्म करते रहो और ऐसे ही शानदार गाने गाते रहो। आलिया की इस वीडियो को भी Indian Idol के सेट पर दिखाया गया था, जिसे देखकर ऋषभ की खुशी का ठिकाना नहीं था।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.